नमस्कार मित्रों, हमारे पुरानी पीडी के लोग अपने जीवन में 100 दिपावली देख पाते थे, अर्थात 100 साल तक जी लेते थे. लेकिन आज के जमाने में 60 या 70 साल का जीवन भी अधिक माना जाता है, और उसमें भी जो लोग अच्छे होते हैं, तो और भी कम उम्र में ही इस दुनिया को छोड़ कर मृत्यू को प्राप्त कर लेते हैं. आपने लोगों को कहते सुना होगा कि भगवान अच्छे लोगों को जल्दी बुला लेते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों होता है, क्यों दूसरों का भला करने वाले और अच्छे लोग, बुरे और दुष्ट लोगों की तुलना में जल्दी मृत्यू को प्र क्या सच में इसका कोई कारण है अनेक ग्रंथों में इसके बारे में बताया गया है आज की इसमें हम इन ही आधारों के माध्यम से इस प्रश्न का उत्तर ढूंडने की कोशिश करेंगे उससे पहले आप इस विडियो को अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें क्योंकि ज्यान औ उसका मृत्यू अवर्श्य ही होगा और हमारे सनातन धर्म में माना जाता है कि किसी व्यक्ति के जन्म से पहले ही यह तै हो जाता है कि उसका जन्म कहां होगा उसके मातापिता कौन होंगे उसका विवाह किसके साथ होगा यहां तक कि ये भी तै होता है कि उसकी मृत्यू कहा और कब होगी? सभी धर्मों में मृत्यू को एक अटल सत्य माना गया है और जिसने जन्म लिया है, उसे एक ना एक दिन मरना ही पड़ता है. किसी का जीवन या मृत्यू भगवान के हाथों में होता है. आपने सुना होगा कि जितनी चाभी भरी रामने उतना चले खिलोना, हम वो खिलोना हैं जिसकी चाभी भगवान के हाथों में होती है और सभी चीज उनकी इच्छा से ही होती है. हिंदू धर्म में मान्यता है कि भगवान हर अच्छे मनुष्य को किसी ना किसी उद्देश के साथ ही इस मृत्य लोग में भेजते हैं. जब वो उद्देश्य जल्दी पूरे हो जाते हैं, तब भगवान उन्हें वापस बुला लेते हैं. अर्थात अच्छे लोगों की मृत्यू भी उनके अच्छे कर्मों पर ही निर्भर करती हैं. कल्यूग के लक्षन में भी बताया गया है कि इस यूग में पापी अधिक वर्ष तक जिएंगे और पुन्यात्मा जल्दी इस लोग को त्याग कर देंगे. इसके अलावा आपको ये भी बतादूं कि जो लोग ये कहते हैं कि मरने के बाद इनसान खाली हाथ जाता है. उन्हें यह जान लेना चाहिए कि तीन चीजें ऐसी हैं जो मरने के बाद भी उसके साथ जाती हैं. एक है संचित कर्म, दूसरा है स्मृती और तीसरी है जागरती. इसी लिए आप अब किसी से ये मत कहना कि आप खाली हाथ आये थे और खाली हाथ जाएंगे. हमें कई बार लगता है कि कुछ भले लोग या हमारे परिजन थे जो भले थे, कभी किसी का बुरा नहीं किया था, कभी किसी को सताया नहीं था. फिर भी भगवान ने उनको अपने पास इतनी जल्दी क्यों बुला लिया. उन्हें तो अच्छे कामों के बदले में ज्यादा जीना चाहिए था, तो भगवान ने ऐसा क्यों किया? तो आएए इस बात को समझते हैं. हमें माफ करें और हमारी सजा कम करें. यह मृत्यू लोग समस्त ब्रह्मांड में ना तो अच्छी जगह है और ना ही बुरी जगह है. आप इसे कर्मभूमी भी कह सकते हैं, और कर्मों के हिसाब से ही आपकी आगे की यात्रा तय होती है. जब हम जन्म लेकर यहां आते हैं, तो हमें इस मृत्यू लोग की माया जाल और मो माया घेर लेती हैं. और हमें यह मृत्यू लोग अच्छा लगने लगता है. हमें इस मृत्यू लोग और यहां रहने वाले लोगों से मोह हो जाता है. हम इस मृत्यू लोग को छोड़ कर नहीं जाना चाहते हैं और हमारा कोई साथी इस लोग को छोड़ कर चला जाता है तो भी हमें दुख होता है जब किसी इंसान की मौत होती है तो वह जीवात्मा यमराज के वहां जाती है और बहां उसके कर्मों का लेखा जोखा होता है। उसमें देखा जाता है कि उस जीवात्मा ने अच्छे कर्म किये हैं या बुरे कर्म किये हैं। अगर किसी जीवात्मा ने मृत्यू लोक में बहुत बुरे कर्म किये हैं, बहुत ज्यादा लोगों को सताया है, लूटा है, दुख पहुंचाया है, तो उसे दूसरे जन्म में उन सभी के साथ हिसाब चुपता करना पड़ता है, और उसी कारण उस जीवात्मा को लंबा जीवन देना चाहिए और बुरे काम करने वालों को कम जीवन देना चाहिए, लेकिन भगवान ने जो व्यवस्था बनाई है, वह सही और उत्तम है, क्योंकि इस मृत्यू लोक में रहना और जीवन व्यतीत करना हमारा लक्ष नहीं है, हम जीवात्माओं का अंतिम लक्षयत परम पवित्र बनकर मोक्ष प्राप्त करना है, और परमेश्वर का सानिध्य प्राप्त करना है, हर एक जन्म के साथ हमें अफसर मिलता है कि हम अपनी चेतना के स्तर को अच्छे काम करके उपर उठाएं, क्योंकि हम बुरे काम करते हैं, तो हमारी चेतना का स्तर नीचे जात और हमें हजारों और कई बार तो करोडों सालों तक इस निक्यो लोक में दुखों को जेलना पड़ता है। कहा जाता है कि एक जीवात्मा को 84 लाख बार इस संसार सागर के चक्कर काटने पड़ते हैं। जाकर उसे मोक्ष मिलता है लेकिन जो जीवात्मा अच्छे हैं भले काम करते हैं। वह जीवात्मा जल्द से जल्द शुद्धता प्राप्त कर लें और कुछ ही जन्मों में के बाद मोक्ष प्राप्त कर लेते हैं। इसलिए परमात्मा उनका जीवनकाल कम रखता है ताकि वह जीवात्मा इस मृत्यू लोग के कश्टों को कम सहन करें और परमधाम में जाकर परमशांती और परम आनंद को प्राप्त करें. और जिस जीवात्मा ने मृत्यू लोक में बुरे काम किये हैं, उसे इस मृत्यू लोक की यातनाओं को ज्यादा देर तक सहन करना पड़ता है, और कई हजारों, लाखों जन्म के बाद ही उसकी आत्मा पवित्र होती है. तब जाकर उसे परमधाम की प्राप्ती होती है. दूसरी बात यह है कि हमारा इस मृत्यू लोक में जन्म किसी ना किसी उद्देश से होता है, और जब वह उद्देश पूरा हो जाता है, तो भगवान हमें वापस बुला लेते हैं. ऐसा नहीं है कि सभी लंबा जीवन जीने वाले लोगों ने पूर्व जन्म में बुरे काम ही किये हो, लेकिन वह अभी जीवित है, तो इसका मतलब यह है कि उनके जीवन का उद्देश अभी तक पूरा नहीं हुआ है. मित्रों आप समझ गए होंगे कि अच्छे लोगों की मृत्यू जल्दी क्यों हो जाती है, तो हमारे जो भी प्रियजन थे, और जिनकी मृत्यू जल्दी ही हो गई हो, वो एक पवित्र आत्मा थे, और जितने दिनों तक हमें उनका सानिध्य प्राप्थ हुआ, वह हमारा उनकी मृत्यू के बाद हमें प्रार्थना करनी चाहिए कि उनकी आत्मा जल्द से जल्द परमधाम को प्राप्थ करें और परम शांती और परम आनंद को प्राप्थ करें, यह जन्म मृत्यू का रहस्य कुछ ज्यादा ही गहरा होता है, जिसे देवता लोग भी नहीं समझ पाते हैं। इसलिए मित्रों आज से अपने जीवन को सार्थत बनाने के लिए अपने गलत आदतों को छोड़कर अच्छे आदत अपनाएं, धर्म और तपस्या में मन लगाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।